पहले शक्रान मुझके बाद लाऊंगा पेरे हाथ के बालत पेसे मैं जाद लाऊंगा जो कल जी पाने पिला देश जी ए मेरे गला सूख रहा है आ ये दोस्तों तो आपको पता होगा कि प्यार अंदा होता है पर इस जनरेशन का जो प्यार है वो अंदा नहीं बलके गंदा है ये बड़ी अच्छी बात कर ये आप यार बड़ा ही थुका हुआ प्यार है ये तो पर आप मुझे समझ में नहीं आ रहा कि इस प्यार को मैं क्या नाम दू वाव नीला टॉयलेट और लाल बाथरूम के लिए प्लास्टिक बॉटली इंवेंटेड इन 1973 और उससे पहले जो है दोस्तों लोग एक दुसरे को ऐसे ही पानी पिला थे अब में भी स्कूल जाकर आपनी क्रश को ऐसे ही पानी पिलाऊंगा और उसके साथ ऐसे ही खेलूंगा अगर आपको पी अपनी सिहत का खयाल है तो केंट आरो से भी अच्छा और मिनरल्स और आयन से भरा हुआ शुद्ध पानी पी लीजिए गाईज अगर मचर ने भी डंक मार दिया ना तो वो तेरे सिने के आर पार हो जाता होगा अहां बावडी की बात भी देखो किस के सामने कर रहा है यह स्प्लेंडर के सामने अर उसने भी धत्का मार के फेक दिया इसको अई तनी सारी लड़किया वे तरलोड़ खड़ा गया परफोर्मंस है भाई यही यही तो चाहिए था भगवान ने मुझे ना यही देखने के लिए जिन्दा रखाए यार देखो मेरे मरने तक मुझे यही गम रहेगा कि मैंने आपने स्कूल के लड़कियों के साथ यह डांस नहीं किया और मुझे लग रहा था कि यह भाई रेल गाड़ी रेल गाड़ी खेल रहा है पर उसके पीछे इसका कुछ अलग ही रास था यह बातें बताई नहीं जाती है नजर लग जाती है जब आपको सरकारी नोखरी लग जाए आपके चाचा आपके गाओ के विधायक बन जाए जब आपका फुपा अवल दर्जे का बदमास बन जाए अब मेरे दिमाग में एक खुराफाती आइडिया आया है अब में मेरी शादी में बिल्कुल यही सेम डांस मेरे सालियों के साथ करूँगा अगर जिन्दा बचा तो अपने बात को होस्पिटल लेका जाना अच्छा हमको सिखा लिगा है भाई जब उसके बाप को होस्पिटल ले जाये ना तब तू भी उसके साथ चेले जाना क्यूंकि तुझे भी चार-पास बॉटल ग्लुकोस की जरूरत है वरना यहीं पर धेर हो जाएगा तू वहँ हो ऐसा बोल रहा है जैसे खुद में बहुत सारा दम हो उससे दम की जरूरत है और तुझे खुद दुआओं की जरूरत है अब इसे दवा की नहीं दुआ की जरूरत है तुझे देखकर तो ऐसा लग रहा है कि तेरी सिर्फ 4-5 महिने की गेम बखी है इन दोनों को देखकर ऐसा लग रहा है कि इन दोनों को एक ही समय पर हगने के लिए आई है पर जा तो कोई एक ही सकता है आज पहले में ही हगूंगा अगर तुझ में दम है तो मुझे रॉक कर दिखा भाई प्ली जैने दे भाई वो जोर्जी लगी एक तू परसे सफेट पैंट पेंड के आया हूँ कई पैंट में नानी तुझे आएगा हाँ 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 है क्या जुल्म हो रहा है उस बच्चे पर अरे अंकल जी छोड़ दो उस बच्चे को वह इंसान का बच्चा है स्नैप्चैट का नहीं जो उसके आगे पिछे आगे पिछे हाज घुमा कर उसके मूड का फिल्टर चेंज कर रहे हो आप जब यह बच्चा पैदा हुआ था तब इसके बाप को डॉक्टर ने कहा था मुबारखिए आप तो बहुत कतर ना आगे आपने तो टिक टॉक को ही पैदा कर दिया तो पागल हो गया है पूरे सरी संदूर पोत रहा है आपा में कांके आंटी के बस गया था तो आंटी जावे संदू यू लगा रही हो बेटा में संदूर इसके पिता के लंबी मुद्ध लिए लगा रही हूँ वा भय वा क्या प्लाणिंग है इतने आची प्लाणिंग तो फर्स्ट एन फिर्स्ट इन फिर्स्ट रही है प्यूरिस वाले भी नहीं करते होगे जितने प्लाणिंग इस आकेले आदमी नहीं किये यह मश्बूर है पर आप नहीं प्रॉपर्टी की भी बात ऐसे कर रहा है जैसे सुरेवन्चम कित्यर का भानु प्रताप ठाकुरों और है क्या इसके पास एक टेबल एक पानी के बॉटल एक खुडसी और एक जोपड़ा जिसमें भी दर्वाजे नहीं बल्कि पढदे लगे हुए है यह है इसकी तमाम जि यार यह बच्चा हर बात पर इतना चिला रहा है जिससे लोगों का दिमाग फट जा रहा है यह बच्चा रियल लाइट में हजार किस पिंग पे चल रहा है क्या बूला है यहाँ बंतरा रहा विडो दरा क्यों रहा है थेंक्यू वर वाच्चेंग